तो जो लोग DD FREE DISH use करते हैं, उनके टीवी के स्क्रीन पर कभी-कभी PROGRAM NOT EXIST का ऑप्शन आता है और हम लोग कोई भी चैनल्स नहीं देख पाते हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें, आपका जो प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व हो जाएगा। और इस वीडियो को देखने के बाद आप सेट टॉप बॉक्स को ऑटो स्कैन करना भी सीख जाएंगे। तो PROGRAM NOT EXIST का ऑप्शन तब आता है जब हम लोगों के सेट टॉप बॉक्स में कोई भी चैनल्स नहीं होता है। तो ये होता है जब सेट टॉप बॉक्स में चैनल्स जो है डिलीट हो जाता है, तब इस तरह का जो है मैसेज देता है PROGRAM NOT EXIST। तो सबसे पहले रिमोट में हम लोग मेनू प्रेस करेंगे। मेनू प्रेस करने के बाद इंस्टॉलेशन में आएंगे और एंटेना सेटिंग में ओके करेंगे। ओके करने के बाद हम लोग के सामने एक पेज आ जाएगा। इस पेज में हम लोग को एकदम नीचे आ जाना है और नीचे आके यहाँ देखिए सैटेलाइट लिखा है। तो यहाँ जहाँ सैटेलाइट लिखा है इसको हम लोग रिमोट में जो साइड बटन है उसको प्रेस करके इसको चेंज करके ब्लाइंड कर देंगे। ब्लाइंड करने के बाद ओके प्रेस करेंगे रिमोट में। ओके प्रेस करने के बाद इस तरह का एक पॉपअप मैसेज हम लोग के सामने आएगा सेटिंग। तो यहाँ एफ टी ओनली जो नो लिखा है इसको अगर नो रखेंगे तो यहाँ हम लोग के सेट टॉप बॉक्स में फ्री चैनल और पेड चैनल दोनों ही स्कैन हो जाएगा। और इसको हम लोग येस कर देंगे तो जो फ्री चैनल है वही हम लोग के सेट टॉप बॉक्स में ऑटो स्कैन होगा। तो इसको हम येस कर देते हैं क्योंकि हम लोगों को फ्री चैनल्स चाहिए। उसके बाद सर्च में आके ओके करेंगे। सर्च में आके ओके करते ही सेट टॉप बॉक्स जो है इस तरह से ऑटो स्कैन होना शुरू हो जाएगा। तो धीरे धीरे जितने भी चैनल्स है सैटेलाइट में वो सभी चैनल्स ऑटो स्कैन होके आपके सेट टॉप बॉक्स में आ जाएगा इस तरह से। तो ऑटो स्कैन होने में थोड़ा टाइम लगता है, 2 से 3 मिनट जो है ऑटो स्कैन होने में टाइम लगता है। तो इस तरह से सभी चैनल्स जो है आपके सेट टॉप बॉक्स में आ जाएगा। उसके बाद आपको एक मैसेज देगा जहां लिखा है आपको चैनल को क्या सेव करना है, तो हम लोग ओके प्रेस करेंगे। ओके प्रेस करके चैनल को सेव कर लेंगे। ओके प्रेस नहीं करेंगे तो चैनल सेट टॉप बॉक्स में ऐड नहीं होगा। तो इसको सेव कर लेंगे। उसके बाद बैक कर देंगे। बैक करते ही जितने भी चैनल्स है हम लोग के सेट टॉप बॉक्स में सेव हो जाएगा और PROGRAM NOT EXIST का जो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। और इस तरह से आप जो है सेट टॉप बॉक्स को ऑटो स्कैन भी कर पाएंगे। तो इस तरह से और भी अपडेट चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उस बटन को प्रेस करके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।